गुड मॉर्निक एवरीवन, स्रीहरी इंटरनेशनल पॉब्लिक स्कूल, स्टान्डर थर्ड, टुदे वी आर गोइंग टू लान अबाव चेप्टर नमबर ड्वाल, जानवर कप पैदा हुए, इस चेप्टर में पंडित जवाहलाल नहरू है, वो अपनी बेती इंदिरा घं पंडि के नाम एक पत्र लिखते है, और पत्र में यह बताते हैं कि जो जानवर है, एनिमल है, वो कब पैदा हुए, उनकी लाइफ कैसी होती है, उसके बारे में बताया गया है, पसु पक्षियों की दुनिया कैसी है, वो हर एक एट्मोस्फियर में किस तरह से रहते है, वो इस पाठ के द्वारा बताया गया है, तो आईए बच्चों, अब हम पाठ के बारे में देखते हैं, पसु पक्षियों की दुनिया बड़ी ही रोचक और रंगिन है, इस पत्र में भारत के पहले प्रधान मंत्री पंडित जवाहलाल नेहरू ने अपनी बेती, इंदिरा गा इंदू को पसु पक्षियों की रंगिन दुनिया के बारे में बताया है, क्या आप चानते है, स्वतंत्रता सैनानी होने के कारण नेहरू जी का अधित्तम समय जयल में ही बिटता था, वो क्या करते थे, जब जयल में थे, तो उस द्वारा अपनी बेती को ये पत्र लिखते हैं, प्रिय इंदू, शुरू-शुरू में छोटे-छोटे समरुत्ती जानवर और पानी में होने वाले पोधे दुनिया की जानदार चीजों में से थे, वे सिर्फ पानी में ही रह सकते थे, किसे कारण पानी से बाहर निकल आते, तो जरूर मर जाते होंगे, जैसे आज भी मचलियां सुखे में आने पर मर जाती है, यहाँ पर क्या है, कि जो छोटे-छोटे समरुत्ती जानवर है, वो पानी में ही रहते हैं, और ऐसा होता है कि अगर वो पानी से बाहर निकले, तो मर जाते हैं जिस तरह से मचलियां पानी के वे जानवर जिनकी खाल जरा सक्त थी सुखी जमिन पर दुसरों से कुछ ज्यादा देर तक जी सकते होंगी क्योंकि उन्हें सुखने में देर लगती थी इस प्रकार जिनकी खाल ज्यादा सक्त थी सुखी जमिन पर वे बढ़ते गए सोचो कितनी अजिब बात है जानवर धिरे धिरे अपने को आसपास की चीजों के अनुकुल बना लेते हैं अब क्या है कि जिनकी जो आउपर की खाल होती है वो सक्थ यानि हार्द होती है वो जमिन पर रहने के काबिल हो जाते है तुमने देखा होगा थंडे देशों में जहां पहुंच जादा बर्फ गिरती है वहाँ चीडिया और जानवर बर्फ की तरह सफेद हो जाते है अब क्या कहना चाहते है वो कहते है कि बेटी अगर तुमने देखा होगा कि थंडे देशों में जो चीडिया होती है जानवर होत मुत मैं धाले कौश लो만 पतंट रया. मुत मैं बनान लेल होते हैं. जैसे उनकी आसपास की चीजे हो, उनका रंग इसलिए बदल जाता है कि वे अपने को दुस्मनों से बचा सके, उनका रंग बदल क्यों जाता है क्योंकि वो दुस्मनों से बचा सके, क्योंकि अगर उनका रंग आसपास की चीजों से मिल जाए, तो वे आसानी से दिखाई नह देंगे इसलिए चिते कारण पिला और धारीदार होता है उस धूब की तरह जो दरब तरो से होकर जंगल में आती है वह घने जंगल में मुस्किल से दिखाई देता है ठंदे देशों में उनकी खाल पर घने बाल निकल आते है जिससे वे गरम रह सके जो ठंदे देशों में रहते है उनके सरील पर बहुत ज़्यादा बाल होते है क्योंकि वो ठंदी से बज सके और बाल की वज़े से वो गरम रह सके इस अजिब बात को जानना बहुत जरूरी है कि जानवर अपने धंग रंग को आसपास की चीज़ों से मिला देते हैं उनका जिवित रहना ज्यादा आसान हो जाता है उनकी संख्या बढ़ने लगती है हम ऐसे बदलाव जो हमारे चारों तरफ होते रहते हैं देख नहीं सकते क्योंकि वे बहुत दीरे दीरे होते हैं और हमारा जिवन बहुत छोटा होता है लेकिन प्रकूती अपना काम करती रहती है और चीजों को बदलती और सुधारती रहती है वह न तो कभी रुपती है और न आराम करती है प्रकूती मतलब नेचर वो अपना काम करती रहती है बदलती रहती है और सुधारती रहती है वो कभी रुपती नहीं है अब हम नेक्स आपस की चीजों के अनुकुल बना लिया और आगे बढ़ते गए इसी तरह आदमी भी तड़क्की करता गया यह यह कहो कि प्रकृति उसे सुधारती रही पर आज उसके घमन का ठिकाना नहीं वह सोचता है कि और जानवरों से उसका मुकाबला ही क्या लेकिन हमें याद रखन चाहिए कि हम बंदरों और वन मानुसों के ही भाई बंधू है और आज भी शायद हम में से बहुं तेरों का सोभाव बंदरों जिसा ही है यहाँ पर क्या कहना चाहते है कि हम बंदरों और वन मानुसों के भाई ही है यहाँ यह अपनी बेती को बताना चाहता है अब जरा प्रप्रूति ने मानव को क्या दिया है वो यहां पे ग्वेशन पूछा गया है लास्ट में लिखते हैं तुम्हारे पिता जवाहलाल नहरू यह उनका जो लेटर है पत्रा है वो यहां पे फिनिश होता है अब हम कठें शब्दों के अर्थ जानते हैं सबसे पहले है जानदा मतलब जानदार का अर्थ होता है जिन में जीवन हो अनुकूल यानि मेल रखने वाला माफिकाने वाला धारीदार धारियो से युग बल बदनाम बदनाम का अर्थ होता है पड़िवर्तन लाना मुकाबला यानि बराबरी खाल तवचा चमनी दुश्मन मतलब शत्रू फिर ह दड़क्त मतलब बड़े-बड़े पेल दड़क की प्रगति बहुं तेरो मतलब अधितर ये तो थे पठिन शब्दों के आर्थ अब हम अभ्यास देखते हैं अभ्यास में सबसे पहले है मोखिक प्रश्णा मोखिक प्रश्णा में फर्स्ट एक्वेश्चन है यहाँ पत्र है वो किसने किसको लिखा है वो आपको बताना है क्या लिखोगे यहाँ पत्र पंदित जवाहलाल नहरू ने अपनी पुत्री इंदू या तो इंदिरा गांधी को लिखा है सेकंड विश्चन है चीते का रंग कैसा होता है चीते का रंग कैसा होता है चीते का रंग पिला और धारीदार होता है थर्ड विश्चन प्रकुर्टी किन हे सुधारती रहती है प्रकुर्टी चीजों को सुधारती रहती है किसे चीजों को सुधारती रहती है फोर्थ क्वेशन मानव किनके भायबंदू है? मानव बंदरो और वन मानुसों के ही भायबंदू है एकदम इजी क्वेशन है ये आपको बताने है मिलान कीजे यानि मेच दो फॉलोईंग और ब के साथ आपको मेच करना है फर्स्ट है छोटे-छोटे समरुद्ती जानवर तो क्या आएगा? सामने सिर्फ पानी में ही रह सकते है सेकंड है मचलियां सुखे में आ जाने पर मर जाती है फर्ड आदमी सोचता है और जानवरों से उनका मुकाबला ही क्या? फोर्थ का आएगा सेकंड कि उनका रंग इसलिए बदल जाता है कि वे अपने को दुस्मन उसे बज़ा सकी इस तरह से मेच द फॉलोइंग आपको मेच करना है फिर है सही सब्द लिख कर वाक्या पूरे कीचिये फिल इन द ब्लैंक कम्प्लिट करनी है फर्स्ट है जानवर दिरे दिरे अपने को आसपास की चीजों के क्या आएगा अनुकुल बना लेते है सेकंड जानवर अपने को उसी तरह का बना लेते है जैसे उनकी आसपास की चीजे हो ये फर्स में अनुकुल है सेकंड में आपको लिखना है आसपास नेक्स पेज पर दिखते है उनका रग इसलिए बदल जाता है कि वे अपने को क्या आएगा थर्ड सत्त्रो से बजा सके क्या लिखना है सत्त्रो फिर फोर्थ है जो अपने को बदल लेते है उसका क्या आएगा अपने को बदल लेते है उसका रहना आसपास हो जाता है फिर इन्द ब्लैंक में क्या आएगा जीवित रहना जीवित रहना आसान हो जाता है अब लास्ट है चीजों को बदलती और सुथार्थी रहती है कौन? प्रकृती, प्रकृती चीजों को बदलती और सुथार्थी है फिर है उदाहरन दीजिए आपको यहाँ पर फॉर संटन्स दिये गए है उसमें सबसे पहले पाणी में रहने वाले दो जीव ऐसे कौन से दो जीव है जो पानी में रहते हैं तो क्या आएगा मचली और मगर मच सेखन है सूखी जमिन पर रहने वाले दो जीव क्या आप नाम लिख शकते हो हाथी है या तो फिर सेर है थर्ड ऐसे दो जीव जिनका रंग सफेद हो जो सफेद कलर के होते हैं ऐसे लिखने है अनिमल के नेम खरगोष गाय फिर घने वो लंबे बालो वाले दो जीव जिसके बाल बहुत लंबे होते हैं रीच भालो यह दो ऐनिमल के नाम है आप कुछ अगर कुछ दूसरा लिखना जाते हो तो हो भी एनिवल का नामा आपको द लिख सकते हो फिर है दिये गए प्रश्नों के उत्तर लिखिए जैसे कि फर्स्ट क्वेस्चन है जीवन की सुरुआत कहां से हुई थी जीवन की सुरुआत कहां से हुई थी तो आनसर क्या आएगा जीवन की सुरुआत छोटे छोटे सम्रुप्ती जानवरों तथा पानी में रहने वाले पोधों से हुई थी चोटे छोटे सम्रुप्ती जानवरों तथा पानी में रहने वाले पोधों से हुई थी Second question है सुखी जमिन पर रहने वाले जानवरों की क्या विसिस्ता थी? जो सुखी जमिन पर रहते हैं उनकी विसिस्ता क्या है? सुखी जमिन पर रहने वाले जानवर धिरे धिरे अपने को आस पास की चीजों के अनुपुल बना लेते थे थर्ड क्विश्यन है गरम देशों और थंडे देशों के जानवरों के रंग में क्या अंतर होता है जो गरम देश में रहते है वो जानवर और थंडे देशों में रहते है उन दोनों के बीच में अंतर क्या है तो आंसर क्या आएगा थंडे देशों में अधिक बर्फ गिरने के कारण वहां चिर्या और जो जानवर होते हैं बर्फ की तड़ह वो कैसे होते हैं सफेद हो जाते हैं और गरम देशों में अधिक हड्याली होने के कारण वो जानवर हरे या तो फिर दुसरे चमकदार रंगों के हो जाते हैं फोर्थ क्वेशन है थंडे देशों के जानवरों की खाल पर घने बाल क्यों निकल आते हैं? क्योंकि थंडे देशों के जानवरों की खाल पर घने बाल निकल आते हैं, जिन में वे गरम रहकर वो गरम रह सके इसलिए हम प्रकृती में होने वाले परिवर्तनों को देख क्यों नहीं पाते next question है हम प्रकृती में हो रहे परिवर्तनों को देख नहीं पाते क्योंकि वे बहुत धीरे-धीरे होते है और हमारा जीवन बहुत छोटा होता है last question आदमी को कीस बात का घमंड है आदमी आदमी ने भी अपने आस पास की चीजों का अपने अनुपुल बना लिया और उसकी नकल करना करता गया इस बात का उसे बहुत घमंड है now we will see on next page पाठान्स पर आधारीत प्रस्ना यहाँ पे आपको पाठ का paragraph दिया गया है उसके हिसाब से आपको प्रश्नों के उत्तर देने है पाठ के लाइन है जानवर दिरे दिरे अपने को आस पास की चीजों के अनुपुल बना लेते है तुमने देखा होगा थन्डे देशों में जहां बहुत ज्यादा बर्फ गिरती है वहाँ चिडिया और जानवर बर्फ की तरह सफेद हो जाते है गरम देशों में जहां हडियाली और पेड बहुत होते है वह हरे या तो किसी दुसरे चमकदा रंगों के हो जाते है इसका यहाँ मतलब है कि वह अपने को उसी तरह बना लेते है जैसे उनकी आस पास की चीजों हो उनका रंग इसलिए बदल जाता है कि वह अपने को दुसमन उसे बचा सके क्योंकि अगर उनका रंग आस पास की चीजों से मिल जाए तो वह आसानी से दिखाई नहीं देंगे अब हम पहले फर्स क्रिश्चन दिखते है थंडे देसों में चीज़िया और जानवरों का रंग सफेद क्यों होता है थंडे देसों हो तो उसमें जानवर और चीज़िया का रंग सफेद क्यों होता है क्योंकि थंडे देसों में बहुत ज़्यादा बरफ कीरती है इसलिए वहां चिडिया और जानवरों बर्फ की तढ़ सफेद हो जाते हैं यह आपको question का answer लिखना है second है गरम देशों के जानवर कैसे होते हैं answer क्या आएगा गरम देशों के जानवर हरे या किसी दुसरे चमकदार रंगों के हो जाते हैं यह answer आपको लिखना है third question है जानवरों का रंग उनके आसपास की चीजों जैसा क्यों हो जाता है क्या answer आएगा जानवरों का रंग उनके आसपास की चीजों जैसा इसलिए हो जाता है कि वे अपने को दुसमनों से बचा सके इसलिए अब क्या है नीचे दिये गए शब्दों के विलोम शब्दा लिखी दुस्मन और चमकदार दुस्मन का विलोम शब्दा क्या आएगा ओपोजिट वर्ड दोस्त और चमकदार का मट मेला यानि जो चमकिला ना हो ऐसा अब भासासे में है है या है लिख कर वाक्य होड़े कीजिए जैसे कि फर्स्ट है मचलिया सुखे में आने पर मर जाती है यहाँ पे है आईगा सेकंड है यह कितनी अजीब बात है थर्ड चिडिया बर्फ की तरह सफेद हो जाती है फोर्थ वह घने जंगल में मुश्किल से दिखाई देता है फित प्रकृति अपना काम करती रहती है इसी तरह से है या है लिखकर आपको वाक्य कंप्लीट करने है विलूम शब्द लिखिए ओपोजिट वर्ड लिखिए जानदार का बेजान सुखा मतलब उसका अपोजिट होता है गिला गरम का थंडा फिर है मुश्किल मुश्किल का अपोजिट आसान सब्ध नरम धिरे तेज इसी तरह से या आपको अपोजिट वर्ड कंप्लीट करने है फिर है निचे दिये गए शब्दों का वाक्य में प्रयोग कीजिए सुरू सुरू दिरे दिरे रंग धंग आसपास आप खुद भी अपने ये वाक्या बना कर लिख सकते हो जैसे की फर्स्ट है सुरू सुरू तो क्या आएगा निर्भई ने सुरू सुरू में क्या है कुछ गलतियां की थी सुरू सुरू में कुछ गलतियां की थी सैकन दिरे दिरे कच्चुआ दिरे दिरे चल कर खरगुश से आगे निकल गया या तो खरगुश से पहले पहुंच गया रंग धंग मुंबई जाते ही मुकेस ने रंग धंग बदल लिये या तो बदल गये आसपास हमें अपने आसपास के स्थान को साफ सुतरा रखना चाहिए इस तरह से आप सेंटेंस बना सकते हो फिर है मेरी कलम से सुणनी द्वारा लिखा गया पत्र पढ़े ये एक पत्र लिखा गया है वो आपको पढ़ना है जैसे क्या लिखा है प्यारी कुकी यहां हमारे स्कूल के सामने एक पीपल का पेड है जहां पड़ एक बुढ़िया बैठती है वह उबले हुए सिंगाडे बेचती है मा से रोज दो रुपिय लेकर जाती हूं और खरिद कर मजे से खाती पीपल के नीचे संबल कर जाना पड़ता है जमिन पर चीटे रेंगते है काट ले तो देर तक जलन होती रहती है चीटे तो मुक्त में खाते है पीपल अपने फल के बदले उनके में कोई कीमत नहीं लेता तुम भी अपने पिता से बोलो यही आगर रहे मेरी एक नई दोस्त बनी है सावडी नाम ही नहीं उसका रंग भी सावला है सायद मुह पर मलाई नहीं लगाती होगी मेरी दादी ने बताया था कि मलाई लगाने से गोरे हो जाते है अब नेक्स पेरिग्राफ है वहाँ पर क्या चल रहा है क्या हिंदी के अध्यापी का अभी हर बात के बात ठी कि कहना बोलती है उधर की तरह इधर भी सब बोलते है कि पढ़ोगे तो समझदार बन जाओगे मुझे तो स्कूल जाते छह साल हो गए पर किसी से पूछू कि थंड में कुत्ते के पिल्ले बिना रजाई के कैसे रह लेते है तो बोलते है चुपड़ हो अभी तुम ना समझ हो तुमने बताया था कि तुम्हारी नानी बहुत समझदार है वो तो कभी स्कूल नहीं गए पता करके बताना की वे क्या खाती है अरे हाँ तुम पोस्ट कार्ड में पता सही लिखना पिछली बार तुम्हारा पत्र मेरे पढशी के घर में पहुंच गया था तुम्हारी सहली सुननी इस तरह से ये सुननी ने अपनी सहली के नाम पत्र लिखा है तो इस तरह से आप भी किसी फ्रेंड को या तो सहली को पत्र लिख कर अपनी नौट बुट में तयार कर लिना जो भी आप इस स्कूल में होता है या तो आप स्कूल में क्या गया करते हो, वो बताते हुए आपको एक पत्रा लिखना है, फिर निचे दिये गए चितरों में छुपे हुए जीव जन्तु को धून ये, यहाँ पे आपको तेन पिच्चर दिये गए है, उसमें से ये कौन-कौन से जो जीव जन्तु है, उसके आपको नाम लिखने है इन तीनों की, इस तरह से ये हमारा जाप्टर है, वो कंप्लीट होता है, और एक्सरसाइज है, वेस्चन आंसर है, नॉट गूप में आपको वन टाइम कंप्लीट करना है, टेक केर, ठैंक यू.